ठीक है, एक मिनट चालू करता हूँ ना मैं। ओके, हाँ, एक मिनट, हाँ, एक दो लोग और ज्वाइन कर रहे हैं, फिर चालू कर रहा हूँ मैं। ठीक है, तो देखो आज का अपना टॉपिक है पीएन जंक्शन डायोड। तो पहले आप लोग समझना कि पीएन जंक्शन डायोड फॉर्म कैसे होता है। तो आगे बढ़ने से पहले मैं तुम्हें थोड़ा सा रिवीजन करा दूँ। तो देखो, हम लोगों ने अब तक ये पढ़ा कि एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर दो तरीके के होते हैं। एक होते हैं पी टाइप सेमीकंडक्टर, एक आपके होते हैं N type semiconductor. N type semiconductor में बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। क्या होते हैं? बहुत सारे फ्री इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। पी टाइप सेमीकंडक्टर में बहुत सारे होल्स होते हैं। होल्स मतलब वैकेंसी है। वैकेंसी का मतलब क्या है कि यहाँ पे आके इलेक्ट्रॉन बैठ सकता है, मतलब यहाँ वैकेंसी है, इलेक्ट्रॉन यहाँ पे आके इस वैकेंसी को भर सकता है, है ना। तो पी टाइप सेमीकंडक्टर में नंबर ऑफ होल्स ज्यादा है, एन टाइप सेमीकंडक्टर में नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स ज्यादा है। तो एक तरफ आपके होल्स ज्यादा है, एक तरफ आपके इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। अब तुम खुद मुझे एक बात बताओ, आप खुद सोचो, सपोज करो कि ये ग्लास है और इसमें आपका सॉल्टी वाटर है। मान लो आपके पास दो ग्लास है, एक ग्लास है जिसमें आपका सॉल्टी वाटर है, एक ग्लास है जिसमें आपका मान लो स्वीट पानी, मान लो एक ग्लास है जिसमें खट्टा पानी है, एक ग्लास है जिसमें मीठा पानी है। तो अगर आप इन दोनों ग्लास को कनेक्ट करोगे तो थोड़ी देर के बाद पता है क्या होगा, यहाँ पे स्वीट है तो यहाँ पे सॉल्टी है, थोड़ी देर के बाद क्या होगा, यहाँ पे थोड़ी सी स्वीटनेस है वो इधर चली जाएगी, यहाँ का थोड़ा सॉल्टीनेस है वो इधर आ जाएगा, और थोड़ी देर के बाद क्या होगा, यहाँ पे दोनों तरफ आपका सेम तरीके का पानी हो जाएगा, है ना। तो होता क्या है, तुम ध्यान से देखना, जब भी कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है ना तो आपके पार्टिकल्स का मूवमेंट होता है। जब भी कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है, है ना, तुमने शायद केमिस्ट्री में पढ़ा होगा कि जब भी कंसंट्रेशन का डिफरेंस होता है तो आपके पार्टिकल्स का मूवमेंट होता है। तो अब पीएन जंक्शन डायोड बनता कैसे, देखो तो टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में पीएन जंक्शन डायोड। तो देखो, when a P type semiconductor is suitably joined to an N type semiconductor, then resulting arrangement is called as PN junction. तो इसको बोलते हैं हम पीएन जंक्शन। ये ना बीच में तुम्हें लाइन दिख रही है, ये होता है पीएन जंक्शन, पी और एन को सेपरेट करने वाली लाइन, और पीएन जंक्शन डायोड। और पीएन जंक्शन डायोड को नोटिफाई या डिनोट किससे करते हैं, तो इसका सिंबॉलिक रिप्रेजेंटेशन होता है ये। तो जो आपकी पी साइड है उसको तो हम एक ट्रायंगल से डिनोट करते हैं, और जो आपकी एन साइड है उसको हम एक वर्टिकल लाइन से डिनोट करते हैं। तो ये पी साइड है और एन साइड है। तो अब तुम देखना कि एक पीएन जंक्शन डायोड कैसे बनता है, सब समझना। देखो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, ये पी साइड है और ये एन साइड है, तो इन दोनों को पहले मैं पास पास रखूँगा। तो जैसे ही मैं पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर को पास पास रखूँगा तो एन की तरफ आपके नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है और पी की तरफ आपके नंबर ऑफ होल्स ज्यादा है। तो कंसंट्रेशन का डिफरेंस है, एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, एक तरफ होल ज्यादा है। तो होगा क्या, आपके जो होल है वो जंप करके कहाँ पे आ जाएँगे, एन की तरफ हो जाएँगे, और जो इलेक्ट्रॉन है वो जंप करके कहाँ चले जाएँगे, पी की तरफ चले जाएँगे। तो इस करंट को हम बोलते हैं डिफ्यूजन करंट। इस करंट को हम क्या बोलते हैं, डिफ्यूजन करंट बोलते हैं। तो डिफ्यूजन करंट में क्या होता है, electron jumps from, electron jumps from N to P side, और होल्स कहाँ से कहाँ जंप करते हैं, होल्स जंप्स फ्रॉम, तो जो आपके होल्स हैं, hole jumps from P to N side. तो जब आप पी टाइप सेमीकंडक्टर और एन टाइप सेमीकंडक्टर को पास पास रखते हो तो पहले कौन सा करंट फ्लो करता है, डिफ्यूजन करंट। डिफ्यूजन करंट क्यों फ्लो करता है, कोई तुम्हें पूछे कि भाई डिफ्यूजन करंट क्यों फ्लो कर रहा है, तो due to difference, due to difference in concentration, due to difference in concentration of electrons and holes. तो एक तरफ आपके होल ज्यादा है, एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ जाएँगे, एन से पी की तरफ, होल कहाँ से कहाँ आएँगे, पी से एन की तरफ। तो लिखो अपनी कॉपी में, टॉपिक लिखो formation of PN junction diode. Topic लिखो अपनी कॉपी में, formation of, ये टॉपिक लिखो formation of PN junction diode, या साथ में लिखना डिप्लीशन लेयर, साथ में लिखना डिप्लीशन लेयर। तो डिप्लीशन लेयर क्या होती है उस पर मैं आता हूं, वापस इस पूरे प्रोसेस को समझना। तो जब आप पी टाइप और एन टाइप को पास पास रखते हो, मतलब एक तरफ पी एक तरफ एन, तो पी की तरफ होल्स ज्यादा है, एन की तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। तो एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है, एक तरफ होल ज्यादा है, तो इलेक्ट्रॉन जंप करके पी की तरफ आएंगे, होल जंप करके कहां जाएंगे, एन की तरफ जाएंगे। तो इस करंट को हम बोलते हैं डिफ्यूजन करंट। करंट क्यों बोला? क्योंकि चार्जेस का मूवमेंट हो रहा है। तो डिफ्यूजन करंट क्यों फ्लो करता है? Due to difference in concentration of electrons and holes. तो डिफ्यूजन करंट के बाद क्या होता है? इलेक्ट्रॉन तो जंप करता है एन से पी की तरफ, होल जंप करता है पी से एन की तरफ, ठीक है। तो ये होता है आपका डिफ्यूजन करंट। अब तुम देखना क्या होगा, देखो तो थोड़ी देर के बाद क्या होगा, थोड़ी देर के बाद क्या होगा कि आपके पी की तरफ तो इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हो जाएंगे। तो होगा क्या, इधर से इलेक्ट्रॉन जंप करके कहां से, एन से इलेक्ट्रॉन जंप करके पी की तरफ आए, तो यहां पे आपका नेगेटिव चार्ज जमाना चालू हो जाएगा। पी से होल एन की तरफ आए तो यहां पे आपका पॉजिटिव चार्ज जमा होना चालू हो जाएगा। ऐसा क्यों होगा, आप खुद मुझे बताओ। एन के कारण इलेक्ट्रॉन गए, एन ने इलेक्ट्रॉन लूज किए और पी ने होल लूज किए, तो थोड़ी देर के बाद क्या होगा, एन से जो भी इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं वो यहां पे आके इकट्ठा हो जाएंगे और पी से जो भी होल आ रहे हैं वो यहां पे आके इकट्ठा हो जाएंगे। तो ये जो आपका रीजन बनाना, इसको हम बोलते हैं डिप्लीशन रीजन, इसको हम बोलते हैं डिप्लीशन रीजन। अब तुम देखना क्या होगा। अब गलती से भी सोचो, गलती से भी मान लो डिप्लीशन रीजन में मान लो कोई इलेक्ट्रॉन आ गया, तो एन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को वापस अपनी तरफ खींच लेगा, क्योंकि यहां पे पॉजिटिव चार्ज है। और गलती से भी कोई होल आपके जंक्शन के पास आ गया तो पी क्या करेगा, वापस उसको अपनी तरफ खींच लेगा। और तुम ऐसे भी सोच सकते हो, मान लो कि जंक्शन के अंदर कोई इलेक्ट्रॉन होल पेयर है, मान लो होल और इलेक्ट्रॉन अलग-अलग हो गए, तो एन क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा, हो, पी क्या करेगा, होल को अपनी तरफ खींच लेगा। तो इसको हम बोलते हैं ड्रिफ्ट करंट। इसको हम क्या बोलते हैं, ड्रिफ्ट करंट। तो पहले क्या होता है, पहले होता है आपका डिफ्यूजन। तो डिफ्यूजन के कारण क्या हुआ, आपके एन की तरफ इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हो गए, सॉरी पी की तरफ इलेक्ट्रॉन इकट्ठा हो गए, एन की तरफ होल इकट्ठा हो गए। तो थोड़ी देर के बाद क्या हुआ, ऐसे एन की तरफ पॉजिटिव इकट्ठा हो गया, पी की तरफ नेगेटिव इकट्ठा हो गया। तो अब गलती से भी कोई इलेक्ट्रॉन आपका डिप्लीशन रीजन में आ जाएगा तो एन उसको पी की तरफ जाने ही देगा। एन क्या करेगा, वापस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा। और गलती से भी कोई होल आपका डिप्लीशन रीजन में आ गया या जंक्शन के पास आ गया तो पी क्या करेगा, होल को वापस अपनी तरफ खींच लेगा। तो ड्रिफ्ट करंट क्यों फ्लो करता है, ड्रिफ्ट करंट इसलिए फ्लो करता है due to electric field Due to electric field in depletion region, due to electric field in depletion region. तो कोई तुम्हें पूछे कि यार ये डिप्लीशन रीजन क्यों बना, ये इसलिए बना क्योंकि पहले डिफ्यूजन हुआ, डिफ्यूजन हुआ तो क्या हुआ, डिफ्यूजन के कारण एन से इलेक्ट्रॉन पी की तरफ गए, होल एन की तरफ आए, तो पी की तरफ नेगेटिव चार्ज जमा हो गया, एन की तरफ पॉजिटिव जमा हो गया। तो ये पॉजिटिव क्या करेगा, अब और इलेक्ट्रॉन को उधर जाने ही देगा। अगर गलती से भी कोई इलेक्ट्रॉन आ गया तो वापस कहां पे आ जाएगा, एन में, और गलती से भी कोई होल आ गया तो वापस कहां पे आ जाएगा, पी में। क्यों? क्योंकि नेगेटिव पॉजिटिव को अट्रैक्ट करता है। तो कोई तुम्हें पूछे कि ड्रिफ्ट करंट क्यों फ्लो करता है, due to electric field in depletion region. और ड्रिफ्ट करंट में क्या होता है, electron moves to N side, ध्यान से देखो उल्टा ही है, and hole moves to, hole कहां आ जाता है, hole moves to P side, है ना। तो इस तरीके से आपका पीएन जंक्शन फॉर्म होता है। तो कोई तुम्हें पूछे कि अच्छा पीएन जंक्शन डायोड कैसे फॉर्म होता है या डिप्लीशन रीजन कैसे बनता है, तो आपको क्या बोलना है, अब ध्यान से सुनना, अभी लिखो मत, आगे क्या लिखना है मैंने लिखवा रखा है तुम्हें, तुम्हें बस कॉपी करना है, एक सेकंड रुक जाना है ना, एक सेकंड रुक जाना। तो देखो सब समझना वापस, जिसको नहीं समझ में आया वो भी समझना। सबसे पहले आप एक पी टाइप सेमीकंडक्टर लो और एक एन टाइप सेमीकंडक्टर लो, पी और एन। पी की तरफ होल ज्यादा है, एन की तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा है। फिर आप उन दोनों को कनेक्ट करो, क्या करो, पी टाइप और एन टाइप दोनों को कनेक्ट करो, तो होगा क्या, जो आपके इलेक्ट्रॉन्स हैं वो तो जंप करके कहां जाएंगे, पी की तरफ, और जो होल्स हैं वो जंप करके कहां आएंगे, एन की तरफ। और कौन सा करंट फ्लो करेगा आपका, इस वक्त जो करंट फ्लो करेगा उसको हम बोलेंगे डिफ्यूजन करंट। पर थोड़ी देर के बाद क्या होगा, सिंस एन से इलेक्ट्रॉन पी की तरफ गए, पी से होल एन की तरफ आए, तो होगा क्या, एन के यहां पे आपका नेगेटिव जमा हो जाएगा, सॉरी पी के यहां पे आपका नेगेटिव जमा हो जाएगा, एन के यहां पे आपका पॉजिटिव जमा हो जाएगा। अब गलती से भी कोई इलेक्ट्रॉन आपके जंक्शन के पास आया तो इलेक्ट्रॉन वापस एन की तरफ आ जाएगा, गलती से भी कोई होल पी की यहां पे जंक्शन के पास आया तो पी उसको वापस खींच लेगा, तो ये हो जाएगा आपका ड्रिफ्ट करंट। और इक्विलिब्रियम पे क्या होगा, इक्विलिब्रियम पे आपका जो नेट करंट है वो क्या हो जाएगा, जीरो। जीरो कैसे होगा, जितने करंट डिफ्यूजन के कारण एन से पी में जाएंगे उतने ही करंट ड्रिफ्ट के करंट वापस एन में आ जाएंगे, तो इक्विलिब्रियम पे नेट करंट जीरो हो जाएगा, मतलब जितना ड्रिफ्ट करंट फ्लो करेगा उतना ही आपका डिफ्यूजन करंट फ्लो करेगा। तो कोई तुम्हें पूछे कि यार डिफ्यूजन करंट क्यों फ्लो कर रहा है, तो आपको बोलना है अरे यार क्योंकि कंसंट्रेशन का डिफरेंस था ना, एक तरफ इलेक्ट्रॉन ज्यादा थे एक तरफ होल ज्यादा थे, इसलिए डिफ्यूजन फ्लो किया। फिर कोई तुम्हें पूछे अच्छा फिर ड्रिफ्ट क्यों फ्लो कर रहा है, तो आपको बोलना है कि एन से इलेक्ट्रॉन पी की तरफ आ गए तो पी की तरफ नेगेटिव जमा हो गया, पी से होल एन की तरफ आ गए तो एन की तरफ पॉजिटिव जमा हो गया। तो गलती से भी कोई इलेक्ट्रॉन होल इस जंक्शन के पास आ गए तो एन इलेक्ट्रॉन को वापस खींच लेगा, पी होल को वापस अपनी तरफ खींच लेगा। तो इससे आपका क्या क्रिएट होगा, इससे आपका क्रिएट होगा एक पीएन जंक्शन डायोड। तो ये जंक्शन होता है और ये जो रीजन होता है ना, ये होता है डिप्लीशन रीजन। इस पे मैं आगे आ रहा हूं, तो अब तुम थोड़ी थ्योरी लिख लो, एक सेकंड ना, हाँ लिखो अपनी कॉपी में, डिफ्यूजन एंड ड्रिफ्ट करंट। तुम चाहो तो इसको बाद में भी लिख सकते हो, मैं स्लाइड तुम्हें भेज दूंगा। देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है। तो because of concentration difference, holes and electron try to difference diffuse from their side to other side, जो अपन ने पढ़ा। Only the holes and electron cross the junction having high kinetic energy, मतलब सबके सब नहीं भाग जाएंगे, है ना, ऐसा थोड़ी पी पूरा खाली हो जाएगा। जिन इलेक्ट्रॉन होल्स की काइनेटिक एनर्जी ज्यादा है या जो जंक्शन के पास में है वो जंप करेंगे। This diffusion results in an electric current from P side to N side known as diffusion current. ऐसा क्यों बोला पी साइड से एन साइड? क्योंकि एन से पी इलेक्ट्रॉन आ रहे तो flow of current is opposite to flow of current, flow of electron. तो इसलिए इलेक्ट्रॉन एन से पी आ रहे तो करंट कहां से कहां जाएगा, पी से एन की तरफ। तो ये तो हो गया डिफ्यूजन करंट की बात। अब बात करते हैं ड्रिफ्ट करंट की। तो as electron hole pair are continuously created in the depletion region, इसका मतलब क्या है कि अगर आपके जंक्शन के पास में गलती से भी कोई इलेक्ट्रॉन होल आ गए, there is a regular flow of electron towards the N side, तो एन उसको इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींच लेगा, पी क्या करेगा, होल को अपनी तरफ खींच लेगा और hole towards P side. This makes a current from N side to P side. This current is called the drift current. और इक्विलिब्रियम मतलब स्टेडी स्टेट पे क्या होगा, जितना डिफ्यूजन करंट उतना ही drift current, so net current क्या होगा आपका, जीरो होगा। तो लिख लो अपनी कॉपी में, ये तुम चाहे तो बाद में भी लिख सकते हो, और कोई डाउट है तो आप मुझे पूछो। मैं बहुत देर से बोल रहा हूं, अब कोई डाउट है तो आप मुझे पूछ सकते हो। ये स्लाइड नोट्स में भेज दूंगा। कोई डाउट है हेतल, कोई डाउट है ऋषिता, देवांश, कोई भी डाउट है खुश तो पूछो।
नहीं सर, इजी है।
तो हाँ पूछो पूछो।
सर। सर यहाँ पे है ना, जब एन से पी में जा रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स तो वहां पे होल क्रिएट हो रहा है, तो उसको अपन बोल रहे हैं कि होल्स मूव कर रहे हैं, बाकी एक्चुअली नहीं कर रहे हैं।
नहीं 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 बेटा, नहीं नहीं ऋषिता, होल क्रिएट नहीं हो रहा है, क्योंकि ऋषिता एन टाइप सेमीकंडक्टर में तो जो आर्सेनिक होता है ना, उसके पास पहले से ही एक फ्री इलेक्ट्रॉन होता है, तो यहाँ पे होल क्रिएट करने की जरूरत ही नहीं है।
Okay sir.
ठीक है, और जैसे होल की बात कर रहा हूं, जैसे पी टाइप सेमीकंडक्टर है तो होगा क्या, पी टाइप सेमीकंडक्टर में जैसे मान ले कोई सिलिकॉन है, है ना, मान ले कोई सिलिकॉन क्या, मान ले कोई एल्यूमिनियम है, तो अगर किसी इलेक्ट्रॉन ने इस एल्यूमिनियम के यहाँ पे होल को भर दिया तो इधर क्या क्रिएट हो जाएगा, होल। तो इस तरीके से होल मूव कर रहे हैं।
ठीक है, तो आपका डिफ्यूजन करंट हुआ, फिर ड्रिफ्ट करंट हुआ और आपका डायोड बन गया। अब देखो, अब डिप्लीशन रीजन क्या होता है, देखो डिप्लीशन रीजन क्या होता है तुम समझना। तो ये अपनी पी साइड है और ये अपनी एन साइड है, ठीक है। तो पी की तरफ तो आपका नेगेटिव इकट्ठा हो जाएगा, एन की तरफ आपका पॉजिटिव इकट्ठा हो जाएगा। तो ये जो बीच वाला रीजन है ना, इसको हम बोलते हैं डिप्लीशन रीजन। ये होता है आपका डिप्लीशन रीजन। अब देखो, on account of difference in concentration of charge carrier in the two section of PN junction, the electron from N side diffused to P side and the hole from P side diffused into N side. आपने पढ़ लिया। Due to diffusion, neutrality of both N and P type semiconductor is disturbed. Neutrality का मतलब है अब P की तरफ नेगेटिव इकट्ठा हो गया, N की तरफ पॉजिटिव इकट्ठा हो गया। A layer of negative ion appear near the junction in the P crystal, देखो ये नेगेटिव का, and a layer of positive ion appear near the junction in N crystal, ये देखो ये, this layer is called as depletion layer. और ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि डिप्लीशन लेयर की थिकनेस किसके आसपास होती है, ten raise to power minus six metre के आसपास। और कोई तुम्हें पूछे कि मान लो मैंने इंप्योरिटी ज्यादा मिलाई एन और पी में, तो उससे डिप्लीशन रीजन पे क्या फर्क पड़ेगा? देखो, width of depletion layer is inversely proportional to doping. तो जितनी ज्यादा डोपिंग होगी उतना आपका विड्थ कम होगा, है ना। तो जितनी ज्यादा आप इंप्योरिटी मिलाओगे तो width is inversely proportional to doping. तो जितनी ज्यादा आप इंप्योरिटी मिलाओगे आपका विड्थ उतना ज्यादा कम हो जाएगा। लिख लो इसको। तो ऊपर वाली लाइन मत लिखना, खाली ये नीचे वाली लाइन लिखना, ड्यू टू डिफ्यूजन से लेके और यहाँ तक। तो डिफ्यूजन के कारण क्या हुआ, एन की तरफ नेगेटिव इकट्ठा हो गया, उल्टा बोल रहा हूँ, पी की तरफ नेगेटिव, एन की तरफ पॉजिटिव इकट्ठा हो गया। और ये जो रीजन है ना, इसको बोलते हैं हम डिप्लीशन रीजन, और ये आपका जंक्शन है। लिख लो इसको अपनी कॉपी में, और कोई डाउट है तो पूछो, कोई डाउट है तो पूछ सकते हो। तो ये आपका डिप्लीशन रीजन बन गया, ठीक है। तो विड्थ is inversely proportional किसकी होती है, डोपिंग के, क्योंकि ऋषिता जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन्स यहाँ पे होंगे ना, जितने ज्यादा इलेक्ट्रॉन यहाँ पे होंगे उतने इलेक्ट्रॉन मूव करने की कोशिश करेंगे, और जितने ज्यादा होल्स होंगे उतने होल मूव करने की कोशिश करेंगे। तो ये तेरा जो डिप्लीशन रीजन है उसकी थिकनेस और घट जाएगी, क्योंकि यहाँ पे डोपिंग ज्यादा है तो मूव करने वाले चार्ज ज्यादा है, तो ये थिकनेस और घट जाएगी।
नेक्स्ट लिखो पोटेंशियल बैरियर। तो अब बैरियर पोटेंशियल होता क्या है, मतलब इसका क्या मतलब है? तो अब तुम सब ध्यान से देखो, आपने पी टाइप सेमीकंडक्टर लिया और आपने एन टाइप सेमीकंडक्टर लिया, ठीक है, इधर पी है इधर एन है। पी की तरफ आपका नेगेटिव इकट्ठा हो गया, एन की तरफ आपका पॉजिटिव इकट्ठा हो गया। आप खुद मुझे बताओ पॉजिटिव से नेगेटिव क्या होगी? एक इलेक्ट्रिक फील्ड होगी। तो मान लो कि ये इलेक्ट्रिक फील्ड है ई, और मान लो कि डिप्लीशन लेयर का जो विड्थ है वो है डी। तो भूल गए ये formula V equal to E into D. तो ये वी जो होता है ना, ये होता है बैरियर पोटेंशियल, ये होता है बैरियर पोटेंशियल। इसका, इसका डेफिनेशन क्या है? Potential difference between the potential difference, इसको लिखो potential difference across the depletion layer, potential difference across the depletion layer is called as barrier potential. तो देखो P की तरफ नेगेटिव है, N की तरफ पॉजिटिव है, तो यहाँ पे क्या होगी? इलेक्ट्रिक फील्ड, और जहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वहाँ पे क्या होता है? पोटेंशियल डिफरेंस। तो V equal to E into D, तो V है आपका बैरियर पोटेंशियल। बैरियर पोटेंशियल का मतलब क्या है कि यहाँ से लेके यहाँ तक आपका कितना पोटेंशियल डिफरेंस है। तो potential difference across the depletion layer is barrier potential, ठीक है। जैसे जर्मेनियम के लिए इसकी वैल्यू कितनी होती है? 0.3 वोल्ट। सिलिकॉन के लिए कितनी होती है? 0.7 वोल्ट, है ना। तो कई लोग क्या करते हैं, इलेक्ट्रिक फील्ड भी निकाल सकते हैं, ई होता है वी अपॉन डी। तो यहाँ पे ऐसे ही इन्होंने एक कैलकुलेशन कर रखी है कि एवरेज होती है 0.5 और विड्थ आपका होता है ten raised to power minus six, जो मैंने लास्ट, अभी लास्ट स्लाइड में लिखवाया था। तो ई क्या हो जाएगा? We by D. तो देखो ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू कितनी आई, five into ten raised to power five volt per metre. तो खाली ये वैल्यू ऐसे याद रख लेना। तो कोई तुम्हें पूछे कि बताओ जो आपका डिप्लीशन लेयर है उसमें इलेक्ट्रिक फील्ड किसके आसपास होती है, तो ये याद रखना ten raised to power five के आसपास होती है। लिख लो, लिख लो। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि पी और एन को जब आपने टच किया तो बीच में आपका पी की तरफ नेगेटिव इकट्ठा हो गया, एन की तरफ पॉजिटिव, तो वहाँ पे आपका जंक्शन के आसपास क्या है? इलेक्ट्रिक फील्ड है। और जहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड होती है वहाँ पे क्या होता है आपका पोटेंशियल डिफरेंस। और ये जो पोटेंशियल डिफरेंस है इसको हम बोलते हैं बैरियर पोटेंशियल। बैरियर पोटेंशियल क्यों बोलते हैं? बैरियर का मतलब यह है कि अगर मान लो यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन है और उस इलेक्ट्रॉन को जंप करके पी की तरफ जाना है तो उसको इस बैरियर को पार करना पड़ेगा। तो अगर मान लो मैं इस इलेक्ट्रॉन को सपोज करो जैसे सिलिकॉन में आपका बैरियर पोटेंशियल 0.7 वोल्ट है और मान लो मैं इस इलेक्ट्रॉन को 0.8 वोल्ट से एक्सेलरेट करूँ तो ये इलेक्ट्रॉन जंप करके का भाग जाएगा पी में। इसलिए इसको बोलते हैं बैरियर पोटेंशियल, क्योंकि ये पोटेंशियल इलेक्ट्रॉन को एन से पी में जाने से रोक रहा है और होल को पी में एन से पी को होल को पी से एन में आने में रोक रहा है। तो लिख लो, the potential difference created across the PN junction due to diffusion of electron and hole is called as barrier potential, या फिर मैंने जो लिखवाया वो भी लिख सकते हो कि potential difference across the depletion layer, ठीक है। और जर्मेनियम की याद रखना, सिलिकॉन की याद रखना, है ना, लिख लो अपनी कॉपी में। और कोई डाउट है तो पूछो, कोई डाउट है इसमें तो पूछो, वरना मैं नेक्स्ट टॉपिक पे जा रहा हूं।
नहीं सर, कोई डाउट नहीं है।
अच्छा, ये कुछ इंपॉर्टेंट ग्राफ है, अब अपनी कॉपी में बना लो सारे ग्राफ। देखो ग्राफ कैसा है, देखो आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर ये रहा और आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर ये रहा। आपको भी पता है कि पी की तरफ क्या इकट्ठा हो जाता है, नेगेटिव चार्ज, एन की तरफ क्या इकट्ठा हो जाता है, पॉजिटिव चार्ज। तो एन की तरफ पॉजिटिव है तो आपका एन कहां पे होता है, हाई पोटेंशियल पे, पी कहां पे होता है, लो पोटेंशियल पे। तो ये देखो, ये आपका ग्राफ है, ये बना लो। तो बेसिकली ये लो पोटेंशियल है, फिर आपका एन जो होता है वो हाई पोटेंशियल पे होता है। उसी तरीके से चार्ज डेंसिटी, देखो पी की तरफ नेगेटिव चार्ज है, आप खुद देखो यहाँ पे नेगेटिव चार्ज होगा, यहाँ पे आपका पॉजिटिव, और जंक्शन के आसपास आपका कुछ नहीं होगा। तो इधर नेगेटिव इधर पॉजिटिव, तो नेगेटिव पॉजिटिव चार्ज डेंसिटी। और इलेक्ट्रिक फील्ड का भी आप तुम डायग्राम बना लो पी से एन की तरफ, क्योंकि इधर आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी, इधर आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो होगी। इलेक्ट्रिक फील्ड काली कहां होगी, आपके डिप्लीशन रीजन में होगी। तो जैसे जैसे आप देखो यहां पे तो जीरो है, तो पहले उधर जाओगे तो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ेगी, फिर वापस घटेगी। लेकिन ये नेगेटिव क्यों बनाया, ऐसी आप इसको ऐसा ही बना सकते हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बस यही है कि आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड इधर से इधर है, इसलिए इनको इसके नीचे बनाया इन्होंने। तो ये आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ है, क्योंकि आपका ये पी टाइप सेमीकंडक्टर है, ये एन टाइप सेमीकंडक्टर है। पी की तरफ आपका नेगेटिव है, एन की तरफ आपका पॉजिटिव है। आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड खाली इन दोनों के बीच में ही है, यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है, यहाँ पे भी इलेक्ट्रिक फील्ड जीरो है। तो इसलिए यहां से आपका ये आपका नेगेटिव वाला पॉइंट है और ये आपका पॉजिटिव वाला पॉइंट है। तो पहले तो आपकी इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू बढ़ती है देखो, फिर वापस घट जाती है। तो ये आपका इलेक्ट्रिक फील्ड का ग्राफ है, बना लो इसको अपनी कॉपी में। तो ये आपके इसके साथ आपका पीएन जंक्शन टॉपिक खत्म होता है। अब मैं आ रहा हूं Forward Bias और Reverse Bias पे। कोई डाउट है इन तीनों ग्राफ में तो पूछ लो, कोई भी डाउट है इन तीनों ग्राफ में तो आप पूछ सकते हो।
ठीक है, ये स्लाइड तो मैं आपको भेज दूँगा। तो अब अपन आते हैं Forward Bias पे। अब हम आते हैं, टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, Forward Bias, Forward Bias of PN junction diode, Forward Bias of PN junction diode. तो Forward Bias में क्या करते हैं, अब तुम ध्यान से सुनना। तो हम बेसिकली एक डायोड लेते हैं, तो आपको भी पता है कि ये साइड पी होती है, ये साइड एन होती है। तो जो पी वाली साइड है इसको मैं पॉजिटिव से कनेक्ट करता हूं और जो एन वाली साइड है उसको मैं नेगेटिव से कनेक्ट करता हूं। तो अगर इसको मैं तुम्हें इस डायग्राम से समझाऊं तो सपोज करो कि ये आपका पी साइड है और ये आपका एन साइड है, ठीक है। पी की तरफ आपका नेगेटिव है, अपने को भी पता है डिफ्यूजन के कारण, एन की तरफ पॉजिटिव है। अब मान लो मैंने इनको एक बैटरी से कनेक्ट किया, ठीक है, ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा? पॉजिटिव, यहाँ पे क्या आ जाएगा? नेगेटिव। अब तुम ध्यान से एक इलेक्ट्रॉन की तरफ ध्यान से देखो, तो ये नेगेटिव इलेक्ट्रॉन को रिपेल करेगा और ये जो पॉजिटिव है, ये वाला पॉजिटिव, ये इस इलेक्ट्रॉन को अट्रैक्ट करेगा। और मान लो आपने जो बैटरी लगाई उसका पोटेंशियल इस बैरियर पोटेंशियल से ज्यादा है, तो होगा क्या, आपका इलेक्ट्रॉन जंप करके कहां पे आ जाएगा, एन से पी की तरफ आ जाएगा, है ना। और आपका जो होल है वो जंप करके कहां से कहां जाएगा, पी से एन की तरफ आ जाएगा। तो अगर तुम्हारी बैटरी का पोटेंशियल तुम्हारे बैरियर पोटेंशियल से थोड़ा भी ज्यादा है तो आपका इलेक्ट्रॉन और होल जंप करना चालू कर जाएँगे। तो Forward Bias के लिए आपका आई और we characteristic कैसा होता है, ध्यान से देखना, करंट और वोल्टेज। तो पहले तो अगर आपका वोल्टेज कम है, जैसे मान लो आपका बैरियर पोटेंशियल है 0.7 वोल्ट, आपने बैटरी लगाई 0.2 वोल्ट की, तो, तो इलेक्ट्रॉन जंप नहीं कर सकता। तो शुरू में तो आपका करंट ना के बराबर होगा, लेकिन जैसे ही आपने थोड़ा भी बढ़ाया तो आपका करंट बढ़ जाता है। तो Forward Bias में आपका आईवी कैरेक्टरिस्टिक कैसा होता है ऐसा, और आपका करंट किसमें फ्लो करता है, मिली एम्पियर में। मतलब यहाँ पे करंट की वैल्यू काफी ज्यादा होती है। तो लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। तो Forward Bias of PN junction diode में एक तो ये डायग्राम बना लो, और आपको तुम्हें समझ में आया ऐसा क्यों हुआ, क्योंकि ये पॉजिटिव है तो इधर पॉजिटिव आ जाएगा, तो ये पॉजिटिव क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, ये नेगेटिव क्या करेगा, होल को अपनी तरफ खींचेगा। और आपने जो बैटरी लगाई, मान लो उसका पोटेंशियल बैरियर पोटेंशियल से ज्यादा है, तो आपका इलेक्ट्रॉन फ्लो करके इधर आ जाएगा, होल फ्लो करके उधर चला जाएगा, पी से एन, और आपका करंट फ्लो करेगा। और करंट किसमें फ्लो करेगा, मिली एम्पियर में। मतलब यहाँ पे करंट की वैल्यू काफी ज्यादा है। तो लिख लो, इसको बोलते हैं आईवी कैरेक्टरिस्टिक, इस ग्राफ को बोलते हैं आईवी कैरेक्टरिस्टिक।
I V characteristic in forward bias लिख लो। तो Forward Bias में आपका करंट फ्लो करता है। कब करता है? जब आपकी बैटरी का पोटेंशियल बैरियर पोटेंशियल से ज्यादा हो जाए। लिख लो अपनी कॉपी में। और Forward Bias में क्या होता है? पी पॉजिटिव से कनेक्ट होता है, एन आपका नेगेटिव से कनेक्ट होता है। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो इसको। एक बार फिर एक्सप्लेन करूं? कोई नहीं, मैं एक बार वापस एक्सप्लेन कर रहा हूं। देखो, तो Forward Bias में क्या करेंगे, आपके पास एक पी टाइप सेमीकंडक्टर है, आपके पास एन टाइप सेमीकंडक्टर है। ये पी है, ये एन है। पी की तरफ आपका नेगेटिव इकट्ठा हो जाएगा, एन की तरफ पॉजिटिव इकट्ठा हो रखा है। और फिर मैंने क्या किया, इसको Forward Bias किया। Forward का मतलब है कि पी को पॉजिटिव से करो, एन को नेगेटिव से करो। तो ये पॉजिटिव है तो यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका पॉजिटिव पोटेंशियल आ जाएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका नेगेटिव इस जगह। अब मान लो यहाँ पे कोई इलेक्ट्रॉन है, तो ये पॉजिटिव क्या करेगा, ये वाला पॉजिटिव इस इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचेगा, लेकिन इलेक्ट्रॉन को ये नेगेटिव रिपेल भी तो कर रहा है। तो अगर मान लो आपका बैरियर पोटेंशियल है 0.7 वोल्ट और आपने बैटरी लगा रखी है मान लो 1 वोल्ट की, तो मतलब आप इलेक्ट्रॉन पे ये पॉजिटिव जो फोर्स लगा रहा है वो ज्यादा है और ये नेगेटिव जो फोर्स लगा रहा है वो कम है। तो होगा क्या, ये इलेक्ट्रॉन आपका भाग के कहां पे आ जाएगा, एन से पी की तरफ आ जाएगा, है ना। तो Forward Bias में क्या होता है, अगर आपका पोटेंशियल बैरियर पोटेंशियल से कम है तो, तो आपका करंट कम या ना के बराबर फ्लो करेगा। तो शुरू में तो करंट कम होता है, फिर अचानक करंट बढ़ जाता है इस तरीके से। और करंट किसमें फ्लो करता है, मिली एम्पियर में फ्लो करता है। लिख लो। तो फिर यहाँ पे लिख, तो फिर याद रखना Forward Bias में एक तो तुम्हें याद रखना है कि पी पॉजिटिव से एन नेगेटिव से, तो एक साइड एक तो क्या रखना, P connected to positive, N connected to negative. और दूसरा पॉइंट याद रखना, आप ध्यान से देखो करंट कहां से कहां फ्लो कर रहा है, ध्यान से देखो, करंट फ्लोज फ्रॉम, ध्यान से देखो, इलेक्ट्रॉन एन से पी आ रहे हैं तो करंट पी से एन जाएगा, current flows from P to N side. तीसरा पॉइंट लिखो, resistance due to diode, resistance due to diode in forward biasing, FB का मतलब है फेसबुक नहीं, Forward biasing is very low. तो जो रेजिस्टेंस होता है वो बहुत कम होता है। देखो शुरू में तो मैं मानता हूँ कि करंट कम फ्लो करेगा, लेकिन एक बार तुम इस बैरियर से पार कर गए तो तुम्हारा करंट आसानी से फ्लो करता है। तो पहला पॉइंट तो क्या है, P connected to positive, N connected to negative. Current कहाँ से कहाँ फ्लो करता है? Current flows from P to N side, क्योंकि इलेक्ट्रॉन एन से पी जा रहे तो करंट पी से एन जाएगा। Resistance due to diode in forward biasing is very low. Fourth point लिखना, width of depletion layer and barrier potential decreases. Width of depletion layer मतलब डिप्लीशन लेयर की जो थिकनेस है वो कम हो जाती है और आपका बैरियर पोटेंशियल है वो भी कम हो जाता है, क्योंकि बैरियर पोटेंशियल का फॉर्मूला क्या है, ई इंटू डी। तो अगर आपका डी घटेगा तो आपका बैरियर पोटेंशियल भी घट जाएगा। तो width of depletion layer and barrier potential बहुत डिक्रीजेस। तो आपका Forward Bias में क्या होता है सब कुछ याद रखना है। करंट फ्लो करता है, रेजिस्टेंस बहुत कम होती है, आईवी कैरेक्टरिस्टिक ऐसी होती है, करंट कहाँ से कहाँ फ्लो करता है, पी से एन की तरफ, क्योंकि इलेक्ट्रॉन कहाँ से कहाँ आ रहे हैं, एन से पी की तरफ। लिख लो अपनी कॉपी में। और याद रखना Forward बायसिंग में आपकी रेजिस्टेंस डायोड की बहुत कम होती है। लिख लो, और कोई डाउट है इसमें तो पूछो, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो, तो मैं Reverse बायसिंग पे जा रहा हूँ।
नहीं सर।
ओके, कोई डाउट नहीं है तो नेक्स्ट टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, Reverse Bias, Reverse Bias of PN junction. तो पीएन जंक्शन का Reverse Bias कैसे करेंगे? तो पहले तुम इसका सिंबलिक रिप्रेजेंटेशन बना लो। तो Reverse Bias में क्या होता है, जो पी होता है वो तो नेगेटिव से कनेक्टेड होता है और जो एन होता है वो पॉजिटिव से कनेक्टेड होता है, इस तरीके से, है ना। और अब तुम समझना यहाँ पे आपका क्या होगा। देखो बहुत ही इंटरेस्टिंग है, इसे समझना। तो ये आपका पी टाइप सेमीकंडक्टर है और ये आपका एन टाइप सेमीकंडक्टर है। पी और एन, पी की तरफ आपका नेगेटिव इकट्ठा हो रखा है, एन की तरफ आपका पॉजिटिव इकट्ठा हो रखा है। अब मैं Reverse Bias कर रहा हूं, मतलब पी को मैं नेगेटिव से कनेक्ट कर रहा हूं और एन को मान लो मैं पॉजिटिव से कनेक्ट कर रहा हूं। तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, पॉजिटिव, यहाँ पे क्या आ जाएगा नेगेटिव। अब आप खुद मुझे बताओ, अगर मान लो कि आपके एन टाइप में एक इलेक्ट्रॉन बैठा हुआ है, तो ना तो ये नेगेटिव उसको उधर आने देगा, ना ये नेगेटिव उसको उधर आने देगा। तो Reverse Bias में करंट इतना आसानी से फ्लो नहीं करता है। तो चाहे तुम बैटरी का पोटेंशियल बढ़ाते जाओ, आप जितना ज्यादा बैटरी का पोटेंशियल बढ़ाओगे आपका ये नेगेटिव बढ़ता जाएगा, तो ये इलेक्ट्रॉन कभी इधर आ ही नहीं पाएगा। लेकिन होगा क्या, थोड़ी देर के बाद पीछे पॉजिटिव है तो आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ भाग जाएगा, पीछे भाग जाएगा। और सिमिलरली यहाँ पे होल्स हैं, वो कहाँ भाग जाएँगे, उधर भाग जाएँगे, है ना। तो Reverse Bias में क्या होता है, अब ध्यान से देखो, एक तो Reverse Bias का ग्राफ कैसा बनेगा अब तुम समझना। यहाँ पे सिंस अपन ने बैटरी उल्टी लगाई है तो अपन जो ग्राफ बनाएँगे वो हम बनाएँगे थर्ड क्वाड्रेंट में, है ना। किसमें बनाएँगे, थर्ड क्वाड्रेंट में बनाएँगे। तो मान लो कि ये आपका वोल्टेज है, ये आपका करंट है। अब शुरू में तो क्या होगा, Reverse Bias में इलेक्ट्रॉन फ्लो कर ही नहीं पाएगा। आप पोटेंशियल बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, बढ़ाते जाओ, फ्लो ही नहीं करेगा। लेकिन एक पॉइंट ऑफ टाइम होगा जब इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा और तब आपका करंट अचानक बढ़ जाएगा। तो ये जो वोल्टेज होता है ना, जब करंट बढ़ता है तो इसको हम बोलते हैं ब्रेकडाउन वोल्टेज। तो ब्रेकडाउन पे क्या होता है, आपके डायोड में आपका करंट आसानी अचानक बढ़ जाता है। लेकिन क्या होता है, Reverse Bias में फिर भी जो करंट होता है ना वो बहुत कम होता है, माइक्रो एम्पियर में। क्यों? देखो सोचना क्यों, क्योंकि अगर इलेक्ट्रॉन पीछे आएगा तो देखो खाली वायर है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन जा सकता है, लेकिन Forward में इलेक्ट्रॉन को अगर आगे जाना है तो सोचो कितना बड़ा एरिया है जहाँ पे इलेक्ट्रॉन जंप कर सकता है। इसलिए Reverse Bias में आपका करंट बहुत ज्यादा कम होता है, है ना। तो Reverse Bias में एक तो आईवी कैरेक्टरिस्टिक बना लेना Reverse Bias की, और Reverse Bias में क्या होता है देखो, आपका इलेक्ट्रॉन का मूवमेंट ऐसे होता है और होल्स का मूवमेंट ऐसे होता है। Forward Bias में क्या होता है, इलेक्ट्रॉन एन से पी जाता है, होल पी से एन आता है। रिवर्स में आपका उल्टा है, देखो रिवर्स में आपका इलेक्ट्रॉन डिप्लीशन रीजन की तरफ नहीं आ रहा है, रिवर्स में क्या हो रहा है, आपका इलेक्ट्रॉन डिप्लीशन रीजन से दूर जा रहा है, है ना। तो पॉइंट्स लिखना रिवर्स में, P connected to, P connected to negative, N connected to positive. और Reverse Bias में रेजिस्टेंस बहुत ज्यादा होती है, resistance in Reverse Bias is very high, बहुत ज्यादा रेजिस्टेंस होती है, आपका इलेक्ट्रॉन एन से पी जंप कर ही नहीं पाता है। तो तीसरा important point, barrier potential and width of depletion layer increases, and width of depletion layer या डिप्लीशन रीजन इंक्रीजेस।
तो होता क्या है? Reverse Bias में आपका डिप्लीशन रीजन और चौड़ा हो जाता है। तो पी नेगेटिव से कनेक्टेड होता है एन पॉजिटिव से कनेक्टेड होता है। Resistance in reverse bias is very high current flow कर ही नहीं पाता और जो फ्लो कर रहा है वो भी किसमें? माइक्रो एम्पियर में। Barrier potential and width of depletion region increases लिख लो। और यहाँ पे क्या करंट फ्लो करेगा? चौथा point current flows from N to P side current flows from current कहाँ से कहाँ फ्लो करता है? Flows from N to P side current कहाँ से कहाँ फ्लो करता है? एन से पी की तरफ़। उसमें कहाँ से कहाँ फ्लो कर रहा था? पी से एन की तरफ़। लिख लो। और एक और बात याद रखना Reverse Bias में इलेक्ट्रॉन और होल्स डिप्लीशन रीजन से दूर जाते हैं। Forward Bias में डिप्लीशन रीजन की तरफ़ आते हैं। लिख लो अपनी कॉपी में। नहीं ऋषिता, उसको ड्रिफ्ट करंट नहीं बोलेंगे बेटा, उसको कंडक्शन करंट बोलते हैं। उसको ड्रिफ्ट करंट नहीं बोलेंगे। ड्रिफ्ट करंट तो कौन सा करंट होता है कि जब तेरा डायोड में कोई बायसिंग नहीं है है ना, और डायोड पड़ा हुआ है, और तेरा मान ले इलेक्ट्रॉन होल पेयर जनरेट हुआ तो इलेक्ट्रॉन एन की तरफ़ आएगा, होल पी की तरफ़, वो होगा ड्रिफ्ट करंट। तो लिख लो, ये आपका Reverse Bias है। तो Reverse Bias में डायोड की रेजिस्टेंस बहुत ज़्यादा होती है। Forward Bias में डायोड की रेजिस्टेंस बहुत कम होती है। रिवर्स में क्या होता है? पी नेगेटिव से कनेक्टेड होता है, एन पॉजिटिव से कनेक्टेड होता है। लिख लो, resistance in reverse bias is very high. ठीक है, तो नेक्स्ट क्लास में हम लोग एक तो इसके न्यूमेरिकल करेंगे। किसके? बायसिंग के न्यूमेरिकल, कि Reverse Bias और Forward Bias में करंट कैसे निकालते हैं। तो हम क्या करेंगे, एक तो न्यूमेरिकल करेंगे, मतलब इसके इसकी भी सर्किट्स बनती है, तो वो सर्किट कराऊँगा, रेक्टिफायर और एलईडी, और I think next class के आसपास अपना चैप्टर खत्म हो जाएगा। फिर हम लोग रिवीजन और जो टॉपिक कट गए वो करना चालू करेंगे। ठीक है, तो आज मैं तुम्हें क्या भेज रहा हूँ, Reverse Bias और Forward Bias की शीट भेज रहा हूँ। आज सुबह मैंने तुम्हें एक्सट्रिंसिक का वो भेजा था, एक्सट्रिंसिक सेमीकंडक्टर की शीट। शीट सॉल्व करो, इस चैप्टर की बहुत अजीबोगरीब क्वेश्चन है, सॉल्व करो, सब कुछ क्लियर हो जाएगा। तो I think next class और एक क्लास आधी, तो एक डेढ़ क्लास में अपना सिलेबस खत्म हो जाएगा, फिर अपन रिवीजन चालू करेंगे। ठीक है, तो आज मैं तुम्हें दो चीजें भेजूँगा, इसकी शीट और एक इलेक्ट्रोस्टैटिक्स की शीट भेजूँगा। वो दोनों मैंने बना रखी है, मैं Forward कर रहा हूँ अभी तुम्हें क्लास के बाद, वो दोनों तुम्हें सॉल्व करना चालू करना है। ठीक है, और कुछ डाउट है तो पूछो। ओके।